तो जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली Indian Constitution को तैयार कर रही थी उस वक्त एक मेजर क्वेश्चन उनके माइंड में था, वो ये था कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को by hand कौन लिखेगा। तो इसके लिए prem bihari raizada से बात करते हैं और वो तैयार भी हो जाते हैं। बट यहाँ रायजादा जी का ये कहना था कि वो इस कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने के लिए एक भी पैसा नहीं लेंगे। बट यहाँ पर उनकी एक कंडीशन थी, वो कंडीशन ये थी कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के हर पन्ने पर अपना नाम लिखेंगे और लास्ट का जो पेज होगा उस पर अपने नाम के साथ वो अपने ग्रैंडफादर का भी नाम लिखेंगे। तो इस तरह से भारतीय संविधान को लिखने का जो काम है वो prem bihari raizada ने किया था। तो इस पूरी मैन्युस्क्रिप्ट को लिखने के लिए 251 पेजेस लगे थे, जिसमें 100 पेन निब्स यूज़ किए गए थे। 26 नवंबर 1949 को ये मैन्युस्क्रिप्ट बनकर तैयार हो गई थी, जिसको 26 जनवरी 1950 को एज अ कॉन्स्टिट्यूशन लागू कर दिया गया था। बट अगर हम इसके हिंदी वर्जन की बात करें, यानी हस्तलिखित हिंदी प्रति की बात करते हैं, तो उसको लिखने का काम Vasant krishna vaidya ने किया था। तो ऐसी और इन्फॉर्मेशंस के लिए keep watching my videos and press the bell icon for the upcoming notifications. तो मिलते हैं किसी और क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye.